मियां शेख चिल्ली के ख़याली पुलाव। एक दिन सुबह सुबह मियां शेख चिल्ली बाजार पहुंच गए। बाजार से उन्होंने अंडे खरीदे और उन अंडों को एक टोकरी में भरकर अपने सर पर रख लिया। फिर वह घर की ओर जाने लगे। घर जाते जाते उन्हें ख्याल आया कि अगर इन अंडों से बच्चे निकले तो मेरे पास ढेर सारी मुर्गियां होंगी। वह सब मुर्गियां ढेर सारे अंडे देंगी। उन अंडों को बाजार में बेचकर मैं धनवान बन जाऊंगा। अमीर बन जाने के बाद मैं एक नौकर रखूंगा जो मेरे लिए शॉपिंग कर लाएगा। उसके बाद मैं अपने लिए एक महल जैसा आलीशान घर बनवाऊंगा। उस बड़े से घर में हर प्रकार की भव्य सुख सुविधा होगी। भोजन करने के लिए, आराम करने के लिए और बैठने के लिए उसमें अलग अलग कमरे होंगे। घर सजा लेने के बाद मैं एक गुणवान, रूपवान और धनवान लड़की से शादी करूंगा। अपनी पत्नी के लिए भी एक नौकर रखूंगा और उसके लिए अच्छे अच्छे कपड़े, गहने और वगैरह खरीदूंगा। शादी के बाद मेरे पांच छह बच्चे होंगे। बच्चों को मैं खूब लाड प्यार से बड़ा करूंगा और फिर उनके बड़े हो जाने के बाद उनकी शादी करवा दूंगा। फिर उनके बच्चे होंगे। फिर मैं अपने पोतों के साथ खुशी खुशी खेलूंगा। मियां शेख चिल्ली अपने ख्यालों में लहराते सोचते चले जा रहे थे, तभी उनके पैर पर ठोकर लगी और सिर पर रखी हुई अंडों की टोकरी धड़ाम से ज़मीन पर आ गिरी। अंडों की टोकरी ज़मीन पर गिरते ही सारे अंडे फूटकर बर्बाद हो गए। अंडों के फूटने के साथ साथ मियां शेख चिल्ली के ख्याली पुलाव जैसे सपने भी टूटकर चूर चूर हो गए।